राश्ट्रिये शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशेक्षन परिशत के, केंद्रिये शैक्षिक प्रध्योगी की संस्थान के रेडियो प्रभाग द्वारा प्रस्तुते, रागों के संक्षिप्त परिचे सहित, रागों की स्वर्मालिका और स्वर्मालिका पर आधारित रच कि आदर्श गायन को प्रस्तुत करती शंखला राग रस बरसे कि आदर्श गायन को प्रस्तुत करती शंखला राग रस बरसे कि आदर्श गायन को प्रस्तुत करती शंखला राग रस बरसे सब का स्वागत है संगीत के अध्यापक और संगीत के विद्यार्थी ये बात अच्छी तरह से जानते हैं कि संगीत की महत पूर्ण भूमी का अदा करती हैं अध्यापक गण पुस्तकों की साहता से विद्यार्थियों को लगभग सभी पाठ सिखा सकते हैं जैसे सरगम क्या है? स्वर किसे कहते हैं? कोमल स्वर और तीवर स्वरों की परिभाशा क्या है? वादी और सम्वादी स्वरों का क्या है? ठाट की परिभाशा, राग की परिभाशा, राग की जातियां, आरोह, अवरोह, पकड का ज्यान आधी पुस्तकों की साहता से सीखा जा सकता है। किन्तो अध्यापकों को सबसे अधिक कठिनाई आती है रागों की सरगम को सिखाने में। रागों की सरगम का गे रूप विद्यार्थियों को पुस्तकों के द्वारा सुनाया नहीं जा सकता क्योंकि उसके लिए रागों की सरगम को गा कर प्रस्तुत करना जरूरी होता है इसलिए ये आवश्चक्ता अनुभव की गई कि रागों की सरगम की आदर्श गे रूपों को आडियो बुक्स यनि कैसेट पर ध्वनी पुस्तकों के रूप में तयार किया जाए इन ध्वने पुस्तोकों के नर्मान के दौरान ये भी अनुभव किया गया कि रागों की प्रचलित बंदिशों का कत्थे बहुत ही पुराना है इसलिए बंदिशों की कत्थे को समसामाई करने का प्रयाज भी किया गया है पंडित विश्णू नरायन भातखंडेजी द्वारा रचित रागों की स्वर्मालेकाओं पर आधारित बंदिशों अर्थात रचनाओं का कत्थे देश भक्ती पर्यावरन जागरण नैतिक शिक्षा सामाजिक ज्यान आदी विश्यों से अलंकरत किया गया है संगीत के अध्यापकों और विद्यार्थियों से अनुरोध है कि वे शिक्षन के दौरान इन ध्वनी पुस्तोकों का उप्योग साहिक सामगरी के रूप में करें अब आईए हम सब शामिल हो जाएं इस संगीत मैयात्रा में और सुने शंकला राग रस बरसे डाग रस बरसे राग बिलावल राग बिलावल की उत्पत्ति बिलावल थाट से ही हुई है अतह इस राग को बिलावल थाट का आश्रय राग कहा जाता है इस राग में सारे स्वर शुद्ध प्रियोग किये जाते हैं इस राग के आरूह और अवरूह में साथ साथ स्वर प्रियोग किये जाते हैं अतह इसराग की जाती संपून संपून है इसराग का वादी स्वर धैवत अर्थात धा है और समवादी स्वर गंधार अर्थात गह है इसराग का गायन समय दिन का प्रथम पहर है राग बिलावल के आरोह, अवरोह और पकड इस प्रकार है सबसे पहले सुनिये आरोह सारे गामा गापा नीधनी सा और अब सुनिये आवरोह सानी धापत मागा मारे सा इस राग की पकड इस प्रकार है गारे गापा धनी सा अब प्रस्तुत है राग बिलावल की स्वर्मालिका जो तीन ताल मध्धलय में निबद्ध है इसमें सूल्ह मात्राएं होती है पहले प्रस्तुत है राग बिलावल की स्वर्मालिका की स्थाई सार अपा मागा मारे गामा पामा अगा मारे सार सार अपा मागा मारे गामा अपा मारे सार सार अपा मारे गापा निनी सारे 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 सा निनापा मागा सार अपा मारे गापा निनी सारे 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 सा निनापा मागा अब प्रस्तु थे इस स्वर्मालिखा का अंतरा प्रस्तु थे इस स्वर्माद के अंतरा अंतरा पानी सारे रे सारे साने दापामागा अभी आपने राग बिलावल की स्वर्मालिका सुनी अब प्रस्तुत है इसी स्वर्मालिका पर आधारित एक रचना बोल है देश मेरा सबसे सुन्दर है पहले प्रस्तुत है इसकी स्थाई देश मेरा सबसे सुन्दर है देश मेरा सबसे सुन्दर है देश मेरा सबसे पावन है देश मेरा सबसे सुन्दर है देश मेरा सबसे अब प्रस्तुत है इस रचना का अंतरा देश की सुन्दर पावन माती देश की सुन्दर पावन माती तुझ को लाखों बार नमन है देश मेरा सबसे सुन्दर है देश मेरा सबसे अभी आपने राग बिलावल की स्वर्मालिका सुनी साथ ही सुनी इस स्वर्मालिका पर आधारित रचना आपने राग रस बरसे राग रस बरसे राग रस बरसे आपने राग रस बरसे राग रस बरसे राग रस बरसे राग रस बरसे कर दो